लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा कि Venn Diagram बेसिकली होता क्या है। ये एक कोई भी पर्टिकुलर सेट गिवन है, उसका एक पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, कुछ बेसिक Venn Diagram जो हमें याद रखने हैं और हमें ये पता होना चाहिए कि कोई भी रीजन अगर मैंने Venn Diagram में शेड किया है तो उस रीजन को हम लोग किस तरीके से लिखेंगे। तो उसको स्टार्ट करते हैं। सबसे हैशटैग वन, सबसे फर्स्ट वाला, सपोज मैंने एक Venn Diagram बनाया, ये अभी मैंने दो रीजन को शेड किया, ये वाला रीजन, बाहर वाला रीजन। बताओ रेड वाला रीजन किसको रिप्रेजेंट करता है? तो मैं बोलूंगा रेड वाला रीजन रिप्रेजेंट ए, और येलो वाला किसको रिप्रेजेंट करता है? तो येलो वाला represent A complement A bar A dash, ठीक है। और ये ब्लू वाला किसको, बाहर वाला यूनिवर्सल सेट, ये तो सबको पता है। चलो नंबर टू, नंबर टू को देखो। अगर मैंने ऐसे डायग्राम बनाया टू sets का, जब भी टू sets का डायग्राम बनाएंगे हमेशा याद रखना हम लोग एक जनरल वाला बनाएंगे, मतलब कुछ एज्यूम करके चलेंगे कि इनके बीच में कुछ तो कॉमन है। जैसे मैंने ये वाला बनाया, this is A, this is B. चलो मेरे पास एक Venn Diagram कुछ ऐसा दिख रहा है, मैंने एक रीजन को शेड किया, दिस रीजन, ये किसको रिप्रेजेंट करता है? ए इंटरसेक्शन बी को। बहुत ही बढ़िया। तो इसका मतलब अगर मेरे से कोई पूछे ए इंटरसेक्शन बी को कौन सा पार्ट रिप्रेजेंट करता है, तो मैं इस रीजन को शेड कर दूंगा। चलो नंबर थ्री, नंबर थर्ड में है, फिर से मैंने एक Venn Diagram बनाया, this is A and suppose this is B. अभी मैंने क्या किया, एक रीजन को शेड किया, देखो ध्यान से, ये वाला सिर्फ, इसको क्या बोलेंगे? तो मैं बोलूंगा इसको A, not only A. Only A बोलने से क्या होता, सिर्फ कौन सा रीजन आता, सिर्फ ये वाला रीजन आता, ओनली ए, मतलब ये वाला रीजन ऐसा है जिसमें सिर्फ ए है। लेकिन अगर मैं पूरा ग्रीन वाले रीजन के बारे में बात करूं तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, ए। चलो ये समझ में आना चाहिए हमें। फिर से मैंने एक रीजन शेड किया, this is A and this is B, ये यूनिवर्सल सेट है, दिस इज ए। अभी मैंने एक रीजन शेड किया, सपोज ये वाला रीजन, ये रीजन किसको रिप्रेजेंट करता है? मैं बोलूंगा पूरा का पूरा यूनिवर्सल सेट में बी को छोड़ के सब कुछ शेडेड है। बी को छोड़ के सब कुछ शेडेड है, मतलब क्या हो गया, ये वाला ग्रीन वाला part B bar, B complement या फिर बी डैश को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, नेक्स्ट फिफ्थ वन, अगर सपोज मेरे को कोई पूछे कि ओनली ए कौन सा पार्ट है, this is A, this is B, only A कौन सा पार्ट है, तो मैं क्या बोलूंगा, ये वाला जो रीजन है ये ओनली ए को रिप्रेजेंट करता है, this is only A. Only A को हम लोग सेट के फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो हम लोग बोलेंगे ए तो पूरा नहीं है, ए में क्या कमी है, बी को माइनस कर दो। ए वाले सेट में से बी वाला सेट माइनस कर दो, मतलब ए वाले सेट में से वो वाला चीज माइनस कर दो जो ए और बी दोनों में कॉमन है। इसको ऐसा लिखा जा सकता है, कोई ऐसा भी लिख सकता है ए में से वो वाला चीज माइनस कर दो जो दोनों में कॉमन है, और दोनों में कॉमन को क्या लिखते हैं हम लोग, ए इंटरसेक्शन बी। तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं A minus A intersection B या फिर ए माइनस बी लिख दो, बात एक ही है। चलो इसी तरीके से अगर मैं एक Venn Diagram बनाऊं, sixth one, this is A, this is B, मैंने एक रीजन को शेड किया, वो है ये। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ओनली बी। ओनली बी को हम लोग Set Theory में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो हम लोग बोलेंगे इसमें बी में से क्या माइनस कर दो, ए माइनस कर दो, या फिर बी में से वो वाला चीज माइनस कर दो जो दोनों में कॉमन है, that is A intersection B, बात एक ही है। ओके, नंबर सेवन, एक यूनिवर्सल सेट बनाया, उसमें एक ए है एक बी है, मैंने दो रीजन को शेड किया, ओनली ए वाला भी और ओनली बी वाला भी। तो इसको क्या बोलेंगे इंग्लिश में, इसको अगर बोलना चाहे तो एग्जैक्टली ए या फिर एग्जैक्टली बी, ओनली ए या फिर ओनली बी, इस टाइप से बोल सकते हैं। ठीक है, ओनली ए या फिर ओनली बी, एग्जैक्टली ए या फिर एग्जैक्टली बी, दोनों में से कुछ भी चलेगा। दिस मीन्स एग्जैक्टली ए को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, एग्जैक्टली ए को अभी तुरंत देखा हमने, ए में से बी को माइनस कर दो, एग्जैक्टली ए हो जाएगा। या फिर एग्जैक्टली बी को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? बी में से ए को माइनस कर दो, एग्जैक्टली बी हो जाएगा। इन दोनों का क्या करो, यूनियन ले लो, मतलब ये भी आना चाहिए, ये भी आना चाहिए। तो हम लोग क्या करते हैं, यूनियन बेसिकली एडिशन। तो हमारा ये जो शेडेड रीजन है वो इसको रिप्रेजेंट करता है, A minus B union B minus A. अब ये वाला जो चीज़ है ये इंपॉर्टेंट है, इसको हम लोग Set Theory में एक और चीज़ से रिप्रेजेंट करते हैं जो कि है सिमेट्रिक डिफरेंस, मतलब ए डेल्टा बी। कहीं पे अगर ए डेल्टा बी लिखा हुआ है इसका मतलब तुम्हें तुरंत समझ जाना है वो ये लिखा हुआ है A minus B union B minus A. Okay, तो ए डेल्टा बी को हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं, symmetric difference of two sets. इसको याद रखना है, इसको स्टार मार्क कर सकते हैं। ए डेल्टा बी का मतलब क्या होगा, ओनली ए एग्जैक्टली ए हो जाए या फिर एग्जैक्टली बी हो जाए, काम चल जाएगा हमारा। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। नंबर एट, फिर से एक Venn Diagram मैंने बनाया और मुझे ए यूनियन बी को रिप्रेजेंट करना है। Suppose this is A, this is B, तो मुझे अगर ए यूनियन बी को रिप्रेजेंट करना है तो मैं कौन सा रीजन को शेड करूंगा, पूरा का पूरा, ए भी बी भी और दोनों के कॉमन पार्ट को भी। This is A union B, ठीक है, ए यूनियन बी ये वाला पार्ट हो गया। नेक्स्ट, अगर मैं इस येलो वाले रीजन को बोलूँ कि येलो वाला रीजन किसको रिप्रेजेंट करता है तो मैं क्या बोलूँगा, येलो वाला region represents A union B का कॉम्प्लीमेंट। ओके, चलो ये सब तो हमने देख लिया। इसके बाद कुछ और भी बना सकते हैं क्या, चलो एक और ट्राई करते हैं। नाइन्थ, सपोज मेरे पास ऐसा कोई शेडेड रीजन है, this is A, this is B, this is union. Suppose मैंने शेड किया इसको और इस बाहर वाले को। इसको अगर इंग्लिश में बोलना चाहे तो क्या बोलेंगे, या तो दोनों हो या फिर दोनों में से कुछ भी ना हो, exactly A and B both या फिर दोनों में से कुछ भी ना हो। तो इसको हम लोग Set Theory से ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ए इंटरसेक्शन बी या फिर यूनियन ए यूनियन बी का बार। ओके, ए इंटरसेक्शन बी और उसका यूनियन किसके साथ, ए यूनियन बी का बार। क्यों? क्योंकि बाहर वाला रीजन किसको रिप्रेजेंट करता है, ए यूनियन बी के बार को। अंदर वाला रीजन किसको रिप्रेजेंट करता है, ए इंटरसेक्शन बी को। दोनों का हमने क्या लिया है, यूनियन लिया है। ओके, अच्छी बात है। अभी यहां से हम लोग कुछ कार्डिनलिटी पे बात करते हैं।
कार्डिनल नंबर्स पे हम लोग बात करते हैं कुछ। Cardinal Number पे क्या है देखो, सबसे पहला Venn Diagram मैंने बनाया ये। Suppose this is A, this is B और ये यूनिवर्सल सेट है। मैंने ये वाला रीजन पूरा ए यूनियन बी निकालना है, number of elements in A union B, मैं ये वाला फॉर्मूला ड्राइव करना है, number of elements in A union B, ये क्या होने वाला है ये सोचो। तो तुम बोलोगे मैंने पूरा का पूरा ए को ले लिया, दिस इज एन ए। उसके बाद मैंने क्या किया, पूरा का पूरा बी को भी ले लिया, दिस इज एन बी। लेकिन जब तुमने ए को भी लिया और बी को भी लिया तो तुम्हें दिख रहा होगा कि ये बीच वाला रीजन दो बार काउंट हो चुका है। देखो ब्लैक वाले रीजन में भी आ चुका है, रेड वाले रीजन में भी आ चुका है, लेकिन एक्चुअल में ए यूनियन बी में हमें इस रीजन को कितनी बार काउंट करना है, सिर्फ एक बार। तो अब मैं क्या करूंगा, एक बार इस रीजन को माइनस करने वाला हूं, और वो रीजन क्या है, A intersection B. This means आज के बाद हम लोग एक फॉर्मूला याद रखेंगे, that is N of A union B is equal to N A plus N B minus N A intersection B. बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला। यहीं से हम लोग एक और फॉर्मूला डिराइव कर सकते हैं, N of A intersection B क्या होगा। N of A intersection B को क्या करो, एल एच एस में ला दो, N of A union B को क्या करो, आर एच एस में भेज दो। तो ये आ जाएगा N A plus N B minus of N of A union B. बस इन दोनों फॉर्मूला को हमने याद रखा। N of A union B जो होता है वो होता है N A plus N B minus N A intersection B. ये वाला फॉर्मूला नंबर वन है। चलो आगे देखते हैं और भी फॉर्मूले। नंबर टू, नंबर टू मैंने बोला अब किसी का भी नंबर पूछ दे, ये तुम्हें खुद से डिराइव करने आना चाहिए। सपोज मैंने कुछ देर के लिए ये पूछ दिया कि मेरे पास ये है ए बी, ये रीजन या फिर ये रीजन, इसका मैं कैसे निकालूंगा नंबर। तो ये बेसिकली कौन से रीजन को रिप्रेजेंट करता है, ए डेल्टा बी को। तो बेसिकली मैंने पूछा क्या है, number of elements in A delta B कितने होंगे। तो मैं बोलूंगा क्या करो, एन ए यूनियन बी में से क्या हटा दो, एन ए यूनियन बी का मतलब पूरा का पूरा ये रीजन हो जाता है पूरा, उसमें से एन ए इंटरसेक्शन बी को माइनस कर दो। अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा एन ए यूनियन बी क्या होता है, N A plus N B minus N A intersection B होता है। ये होता है हमारा ये वाला पार्ट, और एक minus N A intersection B extra है, इसका मतलब this is N A plus N B minus two times N A intersection B. Okay, तो हमारे पास एक और फॉर्मूला आ गया एन ए डेल्टा बी का, इसको भी हमें याद रखना है। क्या हम इसको डायरेक्टली प्रूफ नहीं कर सकते थे? बोलेंगे हाँ। जब मैंने एन ए लिया तो ये पूरा का पूरा रीजन ले लूंगा, जब मैं एन बी लूंगा तो ये पूरा का पूरा रीजन ले लूंगा, मुझे ये वाला रीजन पूरा का पूरा हटा देना है और इस रीजन को मैंने कितनी बार काउंट किया है, दो बार, तो मैंने इसलिए दो बार माइनस कर दिया। सिंपल सी बात। चलो एक और फॉर्मूला डिराइव करके दिखाओ खुद से कि सपोज मेरे पास Venn Diagram कुछ ऐसा है, दिस इज यूनिवर्सल सेट, इसमें एक सेट है ए, एक सेट है बी। मैंने ये वाले रीजन को शेड किया, उसके बाद बाहर वाले रीजन को शेड किया सिर्फ। इसका बताओ number of elements in this region, number of elements in shaded region कितना होने वाला है। तो मैं क्या बोलूंगा, N of A intersection B तो निकाल ही लो, प्लस क्या करना है उसमें N of A union B का बार। अभी यहां पे फंसे, N of A union B का बार, N of A union B का बार को कैसे निकालेंगे हम लोग? तो या तो हम लोग ऐसे बोल सकते हैं टोटल यूनिवर्सल सेट में जितने नंबर हैं उसमें से N of A union B वाला चीज हटा दो, N of A intersection B, N of A intersection B, N of union हमें पता होगा, N of A union B हटा दिया उसमें से, तो ये आ गया शेडेड रीजन का पोर्शन। चलो बहुत ही बढ़िया, हम लोग किसी भी फॉर्मूला को यहां से डिराइव कर सकते हैं। इसके बाद मैंने एक वीडियो में बताया था कि De Morgan's Law को हम लोग लास्ट में डिस्कस करेंगे। De Morgan's Law, ध्यान से देखो इस लॉ को। De Morgan's Law ने क्या बोला देखते हैं। मैंने दो रीजन को शेड किया है, this is A, this is B, ये यूनिवर्सल सेट है। मैंने क्या किया, ये रीजन को शेड किया। बताओ इस रीजन को क्या बोलेंगे? तो तुम तुरंत बोल दोगे sir this is A union B का होल बार, है कि नहीं? ए यूनियन बी के बाहर वाला पार्ट पूरा, तो ए यूनियन बी का होल बार। अच्छा कुछ देर के लिए तुम ये बनाओ, A bar intersection B bar, A bar intersection B bar कैसे बनाएंगे, A bar intersection B bar कैसे बनाएंगे? तो हम लोग बोलेंगे कि ये वाला रीजन ए है, ये वाला रीजन पूरा का पूरा बी है, यूनिवर्सल सेट। अभी A bar intersection B bar बनाना है। अभी देखो जब भी डिफिकल्ट आ जाए, कुछ समझ में ना आए किस तरीके से बनाना है, तो बहुत ही सिंपल तरीका मैं बता रहा हूं। तुम क्या करो, सारे के सारे रीजन को नंबर्ड कर दो। तुम बोल दो ये बाहर वाले सारे रीजन को मैं बोलूंगा रीजन वन, एग्जैक्टली ए वाले को मैं बोलूंगा रीजन टू, एग्जैक्टली दोनों वाले को बोलूंगा रीजन थ्री, सिर्फ बी वाले को बोलूंगा रीजन फोर। चार ही रीजन है हमारे पास। ओके, अभी ऐसे सोचो कि मेरे पास कोई बोले ए, ए कौन कौन से रीजन को रिप्रेजेंट करता है, तो मैं बोलूंगा टू एंड थ्री, इन दो रीजन को मिला दो, ए बन जाएगा। अच्छा ये बताओ बी किस रीजन को रिप्रेजेंट करता है? तो मैं बोलूंगा थ्री एंड फोर वाले रीजन को मिला दो, बी आ जाएगा। अच्छा अभी बताओ ए इंटरसेक्शन बी किस रीजन को रिप्रेजेंट करता है? तो मैं बोलूंगा सिर्फ थर्ड वाले रीजन में ए इंटरसेक्शन बी है। कोई पूछे ए यूनियन बी किस रीजन को रिप्रेजेंट करता है, तो मैं बोलूंगा टू कॉमा थ्री एंड फोर, ये तीनों रीजन को मिला दो, ए यूनियन बी आ जाएगा। ओके, ए डेल्टा बी किस रीजन को रिप्रेजेंट करता है? तो तुम बोलोगे टू एंड फोर, दो और चार दोनों को रिप्रेजेंट करता है ए डेल्टा बी। इसी तरीके से अगर मैं ए बार निकालूं, ए बार, ए बार, ए बार क्या आएगा बताओ? ए के बाहर वाला पूरा, ए के बाहर वाला, ए में क्या क्या है? टू एंड थ्री, ए के बाहर कौन कौन सा रीजन आएगा? वन एंड फोर, तो मैं बोलूंगा ए बार में वन एंड फोर आने वाला है। सिमिलरली बताओ बी बार, बी बार का मतलब बी के बाहर वाला, उसमें क्या क्या आएगा? वन एंड टू। ओके, तो बी बार आ गया, ए बार आ गया। A bar intersection B bar का मतलब क्या होगा? A bar intersection B bar का मतलब region which is common in both A bar and B bar. ऐसे कौन से रीजन है जो दोनों में कॉमन है? तो तुम देखोगे कि फर्स्ट वाला region, region one is common in both, two और फोर तो अलग अलग है। तो अगर A bar intersection B bar निकालू तो कौन सा रीजन आना चाहिए? वन वाला रीजन आना चाहिए। ओके, तो A bar intersection B bar कौन सा रीजन आएगा? फर्स्ट वाला। इसको शेड कर दिया। अभी अब तुम देखोगे ऊपर वाला Venn Diagram और नीचे वाला Venn Diagram दोनों का दोनों सेम है। यहां से मुझे एक फॉर्मूला पता चला, that is A union B का जो बार होता है उसको हम लोग इंडिविजुअली बार डाल दो और बीच में यूनियन को क्या कर दो, इंटरसेक्शन। इस फॉर्मूला को हमें याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, मैथ्स में बहुत जगह पे यूज होने वाला है। ए यूनियन बी का whole bar is equal to A bar intersection B bar. एक तो ये याद रखा। दूसरा, अब ऐसे चलते हैं, दूसरा ए इंटरसेक्शन बी का होल बार निकालो। सोचो ए इंटरसेक्शन बी का होल बार का अगर तुम Venn Diagram बनाओगे तो वो कैसा दिखेगा। मेरे पास ये ए होगा, ये बी होगा, A intersection B common part को रिप्रेजेंट करता है, तो मैं क्या करूंगा, उसके बाहर वाले सारे रीजन को शेड कर दूंगा। ये पूरा का पूरा ग्रीन वाला रीजन जो है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ए इंटरसेक्शन बी का होल बार। ओके, अभी क्या करो, इसको निकालो, A bar union B bar calculate.
A bar union B bar calculate करना है मुझे, तो मैं क्या करूंगा, फिर से एक Venn Diagram बनाऊंगा। This is U, this is A, this is B. Okay, अभी मैंने क्या किया, रीजन वाइज डिफाइन कर दिया। दिस इज वन, ये वाला टू है, दिस इज थर्ड, ये वाला फोर्थ। अभी बताओ ए बार में कौन कौन सा रीजन आने वाला है? ए बार में आने वाला है one and four. Similarly B bar में कौन कौन सा रीजन आने वाला है? बी बार में आने वाला है वन एंड टू। ओके, अभी तुम देखो ए यूनियन बी का मतलब क्या होता है। जैसे सपोज मेरे पास कोई पूछे ए यूनियन बी क्या होगा, तो मैं बोलूंगा ए यूनियन बी में ए वाला रीजन भी आएगा, थ्री फोर सब आएगा। Similarly A bar union B bar में क्या होने वाला है, जितने भी रीजन प्रेजेंट है ए बार में एंड बी बार में वो सब के सब आ जाएंगे। तो A bar union B bar जब कैलकुलेट करने वाले हो तुम, तो बताओ कौन कौन सा रीजन आएगा, तो मैं बोलूंगा वन रीजन आएगा, सेकेंड वाला भी आएगा, फोर्थ वाला भी आएगा। One two four, one two four कौन सा रीजन है? तुम देखोगे थर्ड छोड़ के सब कुछ। वन टू फोर का मतलब थर्ड छोड़ के सब कुछ, थर्ड छोड़ के सब कुछ का मतलब अभी तुरंत जो हमने Venn Diagram ऊपर बनाया था ये और वो सेम है। दिस मीन्स यहां से एक और फॉर्मूला पता चला कि ए इंटरसेक्शन बी का होल बार जो होता है वो इंडिविजुअली बार दे दो और इंटरसेक्शन को क्या कर दो, यूनियन। ये हुआ सेकेंड वाला फॉर्मूला De Morgan's Law का, ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना, बहुत ही ईजी। मैं दोनों को एक जगह लिख देता हूं। तो De Morgan's Law ने क्या बोला कि अगर मेरे पास ए यूनियन बी का होल बार हो तो you can write this as A bar intersection B bar, और अगर मेरे पास ए इंटरसेक्शन बी का होल बार हो तो we can write it as A bar union B bar. Simple सी बात है, इस दोनों फॉर्मूला को हमें याद रखना है। This is De Morgan's Law. Okay, तो अभी तक हमने क्या देखा, दो सेट देखा और वन सेट वाला देख लिया। थोड़ा सा हम लोग तीन सेट वाले को भी देख लेते हैं। थ्री sets वाले Venn Diagram, थ्री sets वाले Venn Diagram को कैसे बनाएंगे, तो हम लोग क्या करेंगे, वही, वही मेथड फॉलो करने वाले हैं। दिस इज यूनिवर्सल सेट, एक सेट होगा जिसका नाम मैंने बोल दिया ए। ए और बी में अगर कुछ कॉमन होगा तो ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे। उसके बाद एक और सेट बनाएंगे सी, ऐसा। अच्छा बताओ A intersection B intersection C, अगर मैं रीजन को देखूं, चलो मैं रीजन वाइज लिख देता हूं ताकि एक ही बार में हम लोग लिख लेंगे। ये सेकेंड रीजन, ये थर्ड, दिस इज फोर्थ, ये बीच वाला पांच, दिस इज छः, ये सेवेंथ, ये एट्थ। टोटल कितने रीजन्स हैं? एट रीजन्स। अगर मेरे से पूछे कोई ए कौन से रीजन को रिप्रेजेंट करता है तो मैं बोलूंगा टू, and six and three and five, इन सारे रीजन्स को ले लोगे तो क्या मिल जाएगा मुझे? ए मिल जाएगा। अच्छा बताओ बी किस रीजन को रिप्रेजेंट करता है? तो मैं बोलूंगा three and five and seven and four, इन सारे रीजन को ले लोगे तो ये बी पूरा का पूरा आ जाएगा। ओके, अच्छा सी बताओ किस रीजन को रिप्रेजेंट करता है? तो मैं बोलूंगा सी में क्या क्या आने वाला है? Five and six and seven and eight, ये सारे रीजन को ले लोगे तो सी आ जाएगा। ओके, अभी बताओ A intersection B intersection C, A intersection B intersection C, A intersection B intersection C का मतलब क्या होगा? ऐसा कौन सा रीजन है जो ए में भी है, बी में भी है, सी में भी है, तीनों में कॉमन है? तो मैं बोलूंगा सिर्फ एक ही रीजन मुझे दिख रहा है जो तीनों में कॉमन है, डेट इज फिफ्थ वाला रीजन। फिफ्थ वाला रीजन इज कॉमन इन तीनों वाला पार्ट। ओके, अगर मेरे से कोई पूछे ए इंटरसेक्शन बी बताओ बस, ए और बी में क्या कॉमन है, तो मैं बोलूंगा थ्री एंड फाइव। अगर कोई मेरे से पूछे सिर्फ बी इंटरसेक्शन सी बताओ, तो मैं कौन सा रीजन बताने वाला हूं बी इंटरसेक्शन सी में? मैं बोलूंगा फाइव एंड सेवन। उसी तरीके से मेरे से कोई पूछे ए इंटरसेक्शन सी बताओ, तो मैं क्या रीजन बताने वाला हूं ए इंटरसेक्शन सी में? तो मैं बोलूंगा ऐसा कौन सा रीजन जो ए और सी दोनों में कॉमन है, डेट इज सिक्स एंड फाइव। चलो अब कोई मेरे से पूछे <clears throat> A union B union C बताओ क्या होने वाला है, A union B union C में क्या होने वाला है? वन छोड़ के सब कुछ, वन छोड़ के सब कुछ, मतलब two and three and four and five and six and seven, ये सारे रीजन को मिला दोगे तो क्या बन जाएगा? A union B union C. अगर कोई मेरे से पूछे A union B union C का होल बार ये किस रीजन को रिप्रेजेंट करता है, तो मैं बोलूंगा सिर्फ वन, बाहर वाले रीजन को। अच्छा यहां तक अगर क्लियर है तो मैं आगे फिर से एक बार बनाता हूं ताकि हमें क्लियर हो जाए। और <clears throat> नेक्स्ट कोई मेरे से पूछे A intersection B intersection C bar ये कौन सा रीजन है, तो देखो ध्यान से, A intersection B intersection C bar, तो मैं ऐसे बोलूंगा ए में कौन कौन सा रीजन है, ए इंटरसेक्शन बी में कौन कौन सा रीजन है, पहले इसको निकाल लेते हैं। ए इंटरसेक्शन बी में क्या क्या आने वाला है, या तो थ्री या तो फाइव। अच्छा सी बार, सी बार में कौन कौन आने वाला है, मैं बोलूंगा फाइव सिक्स सेवन एट छोड़ के सब कुछ, तो फाइव सिक्स सेवन एट सब छोड़ के सब कुछ मतलब वन टू थ्री फोर, इसमें आने वाला है वन टू थ्री फोर, और इसमें क्या आने वाला है थ्री एंड फाइव। बताओ दोनों में कॉमन क्या, सिर्फ थर्ड वाला रीजन। इसका मतलब सिर्फ थर्ड वाला रीजन किसको रिप्रेजेंट करता है, A intersection B intersection C bar को। सिमिलरली अगर ये समझ में आ गया तो बताओ A intersection B bar intersection C कौन, कौन से रीजन को रिप्रेजेंट करता है, तो मैं बोलूंगा A intersection B bar intersection C मतलब सिक्स्थ वाला रीजन।
कैसे? तो ए और सी का इंटरसेक्शन ले लिया तो वो सिक्स और फाइव आया, उसका इंटरसेक्शन बी बार के साथ लोगे तो सिर्फ सिक्स आएगा। चलो एक बार ये भी बता दो, A bar intersection B intersection C ये कौन से रीजन को रिप्रेजेंट करता है? तो मैं बोलूंगा A bar intersection B intersection C का मतलब सेवेंथ वाला रीजन। ओके, तो रीजन आइडेंटिफाई करने हमें आ गया बेसिकली। तो अब हमें कुछ भी ऐसा कुछ दे देगा तो मैं रीजन आइडेंटिफाई कर पाऊंगा। चलो ये दे दे अगर A intersection B bar intersection C bar, बताओ क्या आने वाला है। मैं बोलूंगा ए में क्या क्या आता है, बी बार, बी बार और सी बार का इंटरसेक्शन ए के साथ कौन सा रीजन आएगा, सेकेंड वाला। ध्यान से देखना, बी बार का मतलब बी के बाहर, सी बार का मतलब सी के भी बाहर, इन दोनों के बाहर कौन कौन से रीजन है, सिर्फ वन एंड टू। अब उसमें ए के साथ कॉमन क्या है, सिर्फ टू, तो ए के साथ कॉमन सिर्फ two. Similarly A bar intersection B intersection C bar पूछ दे तो क्या बोलेंगे, तो मैं बोलूंगा ए बार और सी बार के बाहर और बी के अंदर, फोर्थ वाला रीजन। फोर्थ वाला रीजन रिप्रेजेंट करता है A bar intersection B intersection C bar को। इसी तरीके से अगर पूछ दे A bar intersection B bar intersection C, A bar intersection B bar intersection C का मतलब एट्थ वाला रीजन। ओके, ये तीन वाला Venn Diagram भी हमें क्लियर हो गया। यहां पे एक फॉर्मूला को हम लोग डिराइव करेंगे, वो है n of A union B union C. हमें डिराइव करना है n of A union B union C को। सोचो मैंने एन ऑफ ए ले लिया, जब ए लेंगे तो कौन कौन सा रीजन ले लेंगे, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये तीनों रीजन आ चुका है। उसके बाद मैंने लिखा एन बी, जब एन बी लिखोगे तो कौन कौन सा रीजन आ जाएगा, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला। सिमिलरली उसके बाद मैं लिखूंगा एन सी, जब एन सी लिखोगे तो कौन कौन सा रीजन आ जाएगा तुम्हारा, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला। ओके, तो तुम्हें दिख रहा होगा जब मैंने N A plus N B plus N C किया तो बहुत सारे रीजन है जो दो बार आए हैं और एक रीजन है जो तीन बार आया है। तो मैं क्या करूंगा, अब सब्ट्रैक्ट करना स्टार्ट करूंगा। मैंने सब्ट्रैक्ट किया minus N of A intersection B, N of A intersection B, दो दो वाले को माइनस करना स्टार्ट किया। जब दो दो वाले को माइनस करोगे तो क्या होने वाला है, सोचो। दो दो वाले के ए इंटरसेक्शन बी को माइनस किया तो ए इंटरसेक्शन बी में एक माइनस हो गया, एक इधर से भी माइनस हो गया। ओके, सिमिलरली तुमने क्या किया, minus N B intersection C भी किया। जब बी इंटरसेक्शन सी को माइनस करोगे तो क्या होने वाला है, एक इधर से माइनस हो जाएगा, एक इधर से माइनस हो जाएगा। एक बार मैंने सी इंटरसेक्शन ए को भी माइनस किया तो क्या होने वाला है, एक इधर से माइनस हो जाएगा, एक इधर से माइनस हो जाएगा। तुम्हें दिख रहा है बाकी सारे रीजन तो एक ही एक बार आए, लेकिन बीच वाला पूरा का पूरा गायब हो गया। क्यों? क्योंकि एक बार यहाँ पे ऐड हुआ था बीच वाला, एक बार यहाँ पे ऐड हुआ था, एक बार यहाँ पे ऐड हुआ था, एक बार यहाँ सब्ट्रैक्ट हो गया, यहाँ सब्ट्रैक्ट हो गया, यहाँ सब्ट्रैक्ट हो गया, तो क्या हुआ, बीच वाला खत्म हो गया एक तरीके से। बीच वाले को लेना है तो मैं क्या करूंगा, एक बार ऐड कर दूंगा उसको, N of A intersection B intersection C को। तो यहां से मुझे एक फॉर्मूला पता चला, N of A union B union C is equal to N A plus N B plus N C minus N of A intersection B minus N of B intersection C minus N of C intersection A plus N of A intersection B intersection C. ये तीन सेट के लिए है। अब मैंने देखा दो सेट के लिए हमारे पास आता है N of A union B is पहले N A plus N B, एक बार माइनस किया एन इंटरसेक्शन बी को, तीन के लिए ऐसा आया। तो इसको हम लोग जनरलाइज कर सकते हैं एन सेट के लिए। तो जनरलाइज फॉर्म लिखे तो मैं बोलूंगा N of A one union A two union A three dot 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 union A N हो मेरे पास, तो मैं कैसे लिख सकता हूं, मैं क्या करूंगा, सबका एन ए आई को सम कर दूंगा, I is equal to one से एन तक। मैंने क्या किया, N A one plus N A two plus N A three plus N A N तक गए, माइनस करूंगा दो दो वाले समेशन को, N of A one intersection A two, इस टाइप के जितने भी है सबको माइनस कर दूंगा। फिर प्लस करूंगा मैं तीन तीन वाले को, प्लस करूंगा तीन तीन वाले को, तो वो कुछ ऐसा आएगा summation N of A one intersection A two intersection A three. उसके बाद फिर से माइनस करूंगा चार चार वाले को, N of A one intersection A two intersection A three intersection A four. ऐसा प्लस माइनस प्लस माइनस चलता जाएगा हमेशा, ठीक है। तो ये फॉर्मूला हो जाएगा जनरल एन सेट के लिए। तो यहां से हमने कार्डिनल नंबर पे जितने भी फॉर्मूले थे सबको याद कर लिया। हमने देखा बेसिकली कि जो भी हमारे पास Venn Diagram होते हैं उसको रीजन कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, सारे रीजन को अगर आइडेंटिफाई कर लिया हमने तो हमने ये भी देखा कि हम लोग फॉर्मूला कैसे बना सकते हैं N of A union B का, N of A union B union C का अगर तीन सेट में है तो। और हमने जितने भी ऑपरेशंस किए थे, difference of the set, union of the set, intersection of the set, एक और चीज हमने सीखा symmetric difference of the set, उसके बाद हमने कॉम्प्लीमेंट ऑफ द सेट। तो ये जितने भी ऑपरेशन थे सबका हमने Venn Diagram बनाने सीख लिया।